नमस्कार आप देख रहे हैं आर्या न्यूज और मैं हूँ आपके साथ सत्यम गौर बोल्टन की सुरुवात करेंगे इस बक्ती की कुछ एहम ख़वरों के साथ मुझफर नगर किसान महापंचायत में पहुंची कॉंग्रेस की रास्टी महासची प्रेंका गांधी ने भाचपा सरकार पर जम कर हमला बोला है उन्होंने कहा है कि किसान तडप रहा है लेकिन सरकार उनके गन्ने के भुकतान नहीं कर रही है उन्होंने आज देश में किसानों की कोई सुनवाई नहीं की जा रही है प्रेंका गांधी ने का जिस तरह से इन्होंने अपने दो तीन मित्रों को पूरे देश को बेच दिया है उसी तरह ये अपके खेतों को भी बेचना चाहते हैं उन्होंने आहां तक कहा है कि जैसे पुरानी कहानियों में राजा महराजा होते थे ऐसे ही हमारे देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी भी हो गए है दो बार प्रधान मंतरी बनने के बाद उन्होंने अहिंकार आ गया है फिरिंका गांधी ने कहा है कि सरकार को किसानों का सम्मान करना चाहिए जिस किसानों ने मोधी जी को प्रधान मंतरी बनाया है वे उनसे बात क्यों नहीं कर रहे हैं किसान से बात करनी चाहिए और उनकी सम स्याओं का समाधान करना चाहिए प्रेंका गांधी की रैली को लेकर जिले में सुरक्षा के कड़े इंतजमात किये गए हैं वहीं आपको बता देग इससे पहले मेरट में उनका जोरदार स्वागत किया गया मेरट से बड़ी संख्या में किसान ट्रेक्टर ट्रॉली लेकर महा सवा में पहुँच रहे हैं और आपको बता देग उधर कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष आजैकुमार लल्लू ने भी सुक्रवार से ही रैली इस्थल पर डेरा जमाया हुआ है बगरा में आपको बता देगी कल्यार कारी इंटर कॉलेज में मैदान में हो रही किसान महा पंचायत में वक्ताओं ने तीन क्रशी कानूनों और भड़ती महंगाई को लेकर वीजेपी सरकार पर जम कर निशान असादा इस दोरान पूर्व मंत्रे दीपक कुमार, पूर्व सांसत संजय कपूर और आपको बता देगी राष्टी प्रवक्ता सुप्रिया और इस दोरान यहाँ पर पंचायत में कॉंग्रिस सरकार की उपलबधियों को गिनाया गया है वहीं पंचायत में रंगनी का भी कारिकरम रखा गया है और रुक करेंगे अगली खबर का पस्चिम बंगाल की राजधानी कुलकाता में विजेपी की एक यूवा नेता को 100 ग्राम कोकीन ले जाने के आरोप में गरपतार किया गया है आपको बता दे कि बंगाल विजेपी यूवा मोर्चा की महासचिव पमेला गोशामी को उसके पर्स और कार के सीट के नीचे से कोकीन रखने के आरोप में गरपतार किया गया है गोशामी के साथ यूवा मोर्चा में उनके मित्र और सहयोगी प्रवीर डे को भी गरपतार किया गया है आपको बता दे कि जब गोशामी और उनके सहयोगी एन आर एवेन्यू की एक कैफे की ओर चले तभी पुलिस ने अचानक उनके अपनी गरपतारी कर ली है और पुलिस ने उनका रास्ता रोक कर तुरंट सर्च करना सुरू कर दिया जिसमें आपको बता दे कि पर्स और कार की सीट के नीचे कथित तोर पर 100 गराम कोकीन मिला है जिसके बाद तुरंट पुलिस ने इनको दवोच लिया और जैसे ही पुलिस ने उन्हें दवोचा गोशामी चिलाने लगी और पुलिस उन्हें फसा रही है ये कहने लगी और आगे बता दे आपको कि गोशामी के अंगरक्षक को भी यहाँ पर गिरप्तार किया गया है वे भी उसी कार में था विजेपी के समन्वेक भरस्टाचार ने कहा है कि भटाचार ने कहा है कि कानून अपना काम करेगा लेकिन क्या किसी कार में कोकीन डाल दी थी आदर्स आचार शहिता अभी भी लागू किया गया है और पुलिस राज के निरक्षन में है इसलिए कुछ भी हो सकता है उदर्त्रमुल कॉंग्रेस की नेता चंद्रिमा भट्याचार ने कहा है कि मुझे सर्म मैसूस हो रही है कि बंगाल में बھی ऐसा कुछ हो सकता है बंगाल में ये भाजपा की उभरती हुई असली तस्वीर है इससे पहले भी भाजपा के कुछ नेताओं का नाम बच्चों की तस्वीर के मामले में लिया गया था इसके साथ ही दिगविजय ने अपने ट्वीट में लिखा है कि जिस प्रकार से यूवा कलाकारों में जहरीले नसे का प्रियोग बढ़ रहा है वह वाकई में चिंता जनक है ऐसे में बीजेपी को सोचना चाहिए कि ऐसे यूवा यूवतियों को पद पर रखना नहीं चाहिए या चाहिए ये उनको बीजेपी को सोचना चाहिए